हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel Tammo's kitchen. और कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। और आज मैं फिर एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ आपके लिए। ये अरेबियन डिश है, Arabian kabsa बनाएंगे आज हम। उसके लिए मैं एक किलो चावल ली हूँ, बासमती राइस ली हूँ मैं। इसे आधा घंटा पहले भिगो के रखी हूँ। और एक किलो चिकन है, मैं ऐसे बड़े पीसों में ली हूँ। दो लेग ली हूँ। ये अरेबियन खबसे में इसे लेग ही डाला जाता है, बड़े पीस डाले जाते हैं। अगर आपको छोटे पीस डालना है तो आप छोटे भी पीस डाल सकते हो। यह हरी धनिया ली हूँ मैं, एक छोटा बाउल भर कर ली हूँ। और ये अमूल का दही ली हूँ मैं। दही आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं या घर का दही है वो भी ले सकते हैं। और ये एक बाउल ली हूँ मैं टमाटर। हम Kabsa बना रहे हैं और खबसे में टमाटर का ज़्यादा यूज़ होता है, दही कम डाला जाता है। और ये ड्राई फ्रूट ली हूँ मैं, सिर्फ काजू और बादाम ली हूँ। आपको अगर ज़्यादा ड्राई फ्रूट यूज़ करना है तो यूज़ कर सकते हैं, किशमिश भी डाल सकते हैं। दस से बारह ली हूँ मैं काजू और दस से बारह ही बादाम ली हूँ और उसे मैं ऐसे दो पीस की हूँ। और एक बाउल भरकर ली हूँ मैं प्याज, एकदम बारीक चॉप की हूँ, जैसे कद्दूकस करते हैं उसी तरीके से की हूँ। दो बड़े साइज़ के प्याज लेकर ऐसे एकदम से बारीक चॉप कर लीजिए। और यह है कश्मीरी मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च है ये। टू टेबलस्पून ली हूँ मैं लाल मिर्च। अगर आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च नहीं तो आप जो भी है आपके पास वो यूज़ कर लीजिए। और यह है आधा नींबू, दो है हरी इलायची, एक एक इंच के दो दालचीनी के टुकड़े लिए हुए मैं। ये हरी मिर्चें हैं पाँच से छः। और ये है दो तेज़ पत्ते, उसे मैं तोड़ी हूँ, चार पीस की हूँ दो के। एक छोटी है बड़ी इलायची ली हूँ मैं, थोड़ी छोटी साइज़ की देखकर ली हूँ। और ये है छः से सात है लौंग, और ये आठ से दस है ब्लैक पेपर, काली मिर्च।
और ये है चिकन के ऊपर लगाएंगे हम ये मसाले। ये दालचीनी के टुकड़े हैं, एक इंच ही होगा दालचीनी का टुकड़ा। और ये है जीरा, नॉर्मल जीरा ली हूँ मैं एक टेबलस्पून। और हाफ टेबल स्पून ली हूँ मैं शाह जीरा, जिसे काला जीरा भी कहते हैं। आप भी बनाओगे Kabsa तो शाह जीरा ज़रूर यूज़ करिए, उससे खुशबू बहुत अच्छी आती है शाह जीरे से। और ये सौंफ है हाफ टेबल स्पून, दो हरी इलायची है और ये दस से बारह है ब्लैक पेपर, काली मिर्चें हैं दस से बारह और स्टार फूल आधा ली हूँ मैं और लौंग ली हूँ मैं छः लौंग है, देख सकते हैं आप। और ये है कूटा हुआ है ये मेरे पास धनिया, सूखा धनिया है ये। अगर आप साबुत धनिया लोगे तो साथ में ही रोस्ट करिए, मेरा कूटा हुआ है इसलिए मैं बाद में रोस्ट करूँगी इसे। कढ़ाई नीचे उतार के फिर डालूँगी। और इसे हम हल्का सा रोस्ट करेंगे, भूनेंगे हल्का सा। जैसे इसकी खुशबू आने लगेगी हम कढ़ाई को नीचे उतार देंगे। और ये अब भुन चुका है, इसकी खुशबू आने लगी है। अब मैं इसे नीचे उतार दूंगी। ज़्यादा नहीं भुनना है इसे, बस हल्की सी खुशबू आने लगेगी तो बस गैस बंद कर दीजिए और कढ़ाई को नीचे उतार दीजिए। और इसमें अब हम ऐड करेंगे ये कुटी हुई धनिया। मेरे पास साबुत नहीं थी, मैं कबाब के लिए कूट के रखी थी, वही यूज़ कर रही हूँ। आपके पास साबुत धनिया है तो साथ में ही रोस्ट करिए। और ये ठंडा हो जाएगा तो इसका हम पाउडर बनाएंगे। और इसकी पाउडर अभी मसाले की हो चुकी है। ये कवर है हरी इलायची का, वो निकाल लेती हूँ मैं। हमने इसमें स्टार फूल भी पीसा है, उसके बीज भी पिस चुके हैं, वो भी मैं अगर बड़े हैं तो निकाल लेती हूँ। स्टार फूल ज़्यादा मत यूज़ करिए, उसकी स्मेल थोड़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है, इसलिए हम आधा ही यूज़ करेंगे एक किलो के लिए। और जो बड़े पीस है मैं निकाल देती हूँ साइड में। बीज है और हरी इलायची के कवर है।
इसमें हम डालेंगे आधा मिर्ची पाउडर, पूरा नहीं यूज़ करेंगे इसमें। हम ये चिकन पे लगा रहे हैं। वैसे तो इसे मैरिनेट नहीं किया जाता, लेकिन मैं मैरिनेट करके बना रही हूँ। और ये नींबू निचोड़ देती हूँ मैं आधा आधा लेमन जूस डालेंगे हम इसमें। और ये है दालचीनी का पाउडर। हमने दालचीनी पहले पीसी है, हम थोड़ी सी डालेंगे, पाव चम्मच से भी आधी डालेंगे। और हल्दी पाउडर डाली मैं पाव चम्मच, वन फोर टीस्पून डाली हूँ। और ये पाव चम्मच से भी कम डाली हूँ मैं ब्लैक पेपर। और नमक डाल रही हूँ मैं आधा टीस्पून, हाफ टी स्पून नमक डाली हूँ। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। इसमें मैं अदरक लहसुन का पेस्ट नहीं डाल रही हूँ। और डेढ़ चम्मच डालूँगी इसमें मैं दही। हम ये बैटर लगाएंगे चिकन पे, इसमें हम अदरक लहसुन नहीं ऐड करेंगे। इसे अच्छे से मिलाकर हम चिकन में भर देंगे, जो हमने कट्स मारे हैं उसमें फ्लेवर अच्छा आता है। ऐसे मसाले भर के हम मैरिनेट करके लगा कर रखते हैं। और इसे मैं 10 से 15 मिनट के लिए रखूँगी, ज़्यादा टाइम नहीं रखना है इसे। अगर आपको ऐसा मैरिनेट करना है तो कर सकते हैं, वरना डायरेक्ट भी डाल सकते हैं मसाले में, क्योंकि इसे हमें पहले बॉईल ही करना है। और ये दोनों लेगों पर मसाला लगाकर मैं 15 मिनट के लिए रख दूँगी। और आप लोगों से मैं एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जो आप मेरा चैनल देख रहे हैं, नीचे रेड कलर का जो बटन है सब्सक्राइब वाला, उसे प्रेस कर दीजिए और मेरे चैनल को सपोर्ट करिए। और ये हमारे दोनों लेग अब रेडी हो गए हैं, मैरिनेट करके रख देंगे इसे। हम Kabsa का मसाला रेडी करते हैं तब तक। और ये डाल रही हूँ मैं चम्मच से तीन चम्मच तेल, थोड़ा सा कम ही डालूँगी, तीन चम्मच भी नहीं डाल रही हूँ। अगर आपको घी में बनाना है तो घी में भी बना सकते हैं, लेकिन घी में ज़्यादा नहीं खा पाते, इसलिए मैं तेल में बना रही हूँ। और इसे हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे।
और ये फ्राई हो चुके हैं। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ प्लेट में। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। अगर आपको मेरे रेसिपी में कुछ समझ में नहीं आया हो तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको बता दूँगी। और आपको मेरी रेसिपी में कोई प्रॉब्लम लगती हो तो मुझे बता दीजिए, मैं इम्प्रूव करूँगी। और अब हमने डाला इसमें प्याज। प्याज को हम कलर चेंज होने देंगे। कलर चेंज होने तक के फ्राई करेंगे। हल्का सा लाइट ब्राउन करना है हमें प्याज को। अब इसमें हम साबुत मसाले डालेंगे। इसमें ज़्यादा मसाले नहीं डाल रही हूँ मैं। और इसे भी हम फ्राई कर लेंगे थोड़ा। और ये Chicken kabsa बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, एक बार ज़रूर ट्राई करिए। और इसमें डालेंगे हम अब अदरक लहसुन का पेस्ट, एक चम्मच भरकर डाल रही हूँ मैं, एक टेबलस्पून भरकर डाले हैं हमने अदरक लहसुन का पेस्ट। हमने पहले चिकन को मैरिनेट करते समय अदरक लहसुन नहीं लगाया है। और इसे अच्छे से भून लेंगे पहले, फिर इसमें ऐड करेंगे हम टमाटर। कब्से में टमाटर ज़्यादा जाता है, आप भी बनाओगे तो टमाटर थोड़ा ज़्यादा डालिए, बारीक चॉप कर कर डालिए, वरना मिक्सर में पीस कर डालिए। और हम टमाटर को अच्छे से सॉफ्ट होने देंगे। हमने पहले ही बारीक चॉप किया है, फिर भी इसे गलाएंगे हम टमाटर को। अब डालूंगी मैं लाल मिर्च पाउडर। हमने दो टेबलस्पून ली थी लाल मिर्च पाउडर और आधी डाली थी हमने चिकन पे लगाने के मसालों में। और अब डाल रही हूँ मैं ये मसाले में हरी मिर्ची ऐड करी हूँ मैं। हरी मिर्च काट कर डाली हूँ, बीच में से कट्स मारी हूँ। और एक टीस्पून डाली हूँ मैं नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। हमने पहले कब्से का चिकन जो मैरिनेट किए हैं उसे भी नमक लगाया है। नमक थोड़ा ध्यान से डालिए और अपने टेस्ट के हिसाब से ही डालिएगा। अब डाली मैं दही। एक कब्से में ज़्यादा दही नहीं जाता है।
और अब इसमें हम डालेंगे ये चिकन जो मैरिनेट करके रखा है। और इसे अब हम थोड़ी देर पकने देंगे मसालों के साथ में। फिर थोड़ा पानी ऐड करेंगे।
पानी डालकर हम इसे।
पंद्रह मिनट फिर पकाएंगे इसे। चिकन हमारा गल जाना चाहिए, अच्छे से पकना चाहिए। और ये मसालों के साथ में हमारे चिकन पक रहा है। अब इसे मैं एक बार पलटी कर देती हूँ और फिर पानी ऐड करेंगे इसमें हम। अगर आपने पहले कभी Kabsa बनाया नहीं है तो एक बार ट्राई ज़रूर करिए। अब इसमें डालूँगी मैं पानी। हमने पहले चावल को धो के भिगा कर रखा है, इसमें पानी ज़्यादा नहीं लगेगा। मैं अंदाज से डाल रही हूँ। बड़े गिलास से मैं दो गिलास भरकर पानी डाली हूँ एक किलो चावल के लिए। और इसमें अब हम इसे चिकन को पकने देंगे पंद्रह मिनट। इसे अच्छे से पकाना है पहले और फिर इसे हम निकाल देंगे मसाले से बाहर, पानी से बाहर निकालेंगे। और पानी ऐड करने के बाद हम डालेंगे हरी धनिया। इसमें पुदीना नहीं डालेंगे हम, सिर्फ हरी धनिया ऐड करेंगे। और ये अब हमारा चिकन पक रहा है। इसे पंद्रह मिनट तक के पकाना है, पलटी अल्टी करके पकाइए, क्योंकि इसमें पानी ज़्यादा नहीं है तो ऊपर की साइड कच्ची रहेगी। चिकन को हमारे अच्छे से कुक होने देना है हमें। हमारा चिकन पानी में पकेगा तभी पानी में टेस्ट भी आएगा चिकन का और हमारा चिकन भी अच्छे से कुक हो जाएगा। इसे अच्छे से पका कर ही हमें बाहर निकालना है। आप छोटे पीस करना चाहते हैं चिकन के तो छोटे पीस भी डाल सकते हैं, लेकिन इसे मसाले से बाहर निकालिएगा और फ्राई करिए फिर, जैसे मैं अभी करूँगी आपको बता रही हूँ। मैं और भी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ आपके साथ शेयर करूँगी। प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट करिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और कमेंट करना मत भूलिए। और अब हम निकालेंगे इसे पंद्रह मिनट बाद बाहर। हमारा चिकन अच्छे से पक चुका है, आप देख सकते हैं। और ये दोनों लेग निकाल ली मैं। अब इसमें हम चावल ऐड करेंगे।
ऐसे निथार कर डाल रही हूँ मैं, पानी में रखी थी मैं चावल। अब पानी निथार के पूरे चावल हम डाल देंगे। और एक किलो ही मैं चिकन ली हूँ। अगर आपको मैरिनेट नहीं करना है तो आप डायरेक्ट मसाले में डाल सकते हैं चिकन को। मैं मैरिनेट करके रखती हूँ थोड़ी देर, उससे थोड़ा चिकन में और ज़्यादा टेस्ट अच्छा आता है। अगर आप फर्स्ट टाइम बनाओगे तो मेरे तरीके से बनाइएगा, टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। अब इसे हम ढक्कन ढककर रखेंगे पकने के लिए और हमारा चिकन थोड़ा ठंडा होने देंगे, फिर फ्राई करेंगे हम उसे। अब देखते हैं हमारे चावल, एक बार मैं मिला लेती हूँ। अगर हम नहीं मिलाते हैं तो मसाले एक साइड में हो जाते हैं और बीच में चावल बिना मसाले के ही रह जाते हैं। आप चावल को थोड़ा हिलाते समय ध्यान रखिए, ज़्यादा हिलाइए मत, चावल टूट सकता है। थोड़ा हल्के हाथों से ही मिलाइए। और इसमें मैं डाल रही हूँ ये ड्राई फ्रूट फ्राई किया हुआ, और मैं थोड़ा सा निकाल के रखी हूँ गार्निशिंग के लिए। अगर आपको ड्राई फ्रूट नहीं ऐड करना है तो मत करिए, लेकिन ये Arabian kabsa में ड्राई फ्रूट जाता है। हर किसी के पास नहीं होता है ड्राई फ्रूट, तो आप मत यूज़ करिए। और ये थोड़ी लेग चिपक रही है, मैं थोड़ा और तेल ऐड करके फ्राई कर लेती हूँ इसे। हम चावल चेक करेंगे। हमने इसमें फ्राई किया हुआ ड्राई फ्रूट डाला है। हम फ्राई करके डाले हैं ड्राई फ्रूट, थोड़ी हार्डनेस आती है इसलिए हम चावल में मिला देंगे तो सॉफ्ट हो जाएगा। अगर आपको चावल में नहीं मिलाना है तो प्लेट ऐसे ही रख दीजिए चावल के ऊपर और ऊपर से ढक्कन रख दीजिए, सॉफ्ट हो जाएगी आपके ड्राई फ्रूट्स। और ये थोड़ा सा मैं तेल ऐड करके इसे फ्राई कर रही हूँ। और ये हमारे चावल रेडी हो गए हैं। देखिए एकदम खिला खिला पका है, एक एक दाना अलग अलग हुआ है। और ये मैं फ्राई करके लेग निकाली हूँ और दूसरी लेग थोड़ी कच्ची है, उसे मैं फ्राई होने दे रही हूँ। और ये Arabian kabsa रेडी हो चुका है, माशाल्लाह बहुत ही अच्छा बना है और खाने में टेस्ट भी बहुत अच्छा था। आप भी ज़रूर ट्राई करिए और मेरी रेसिपी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, कमेंट करिए और लाइक करिए और प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरे चैनल को सपोर्ट करिए। मैं डेली रेसिपी अपलोड करती हूँ। इंशाल्लाह मैं फिर कल मिलूँगी आपसे एक नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching.